लोगसबा के लिए बीजेपी की स्ट्राटीजी 10% वोट बढ़ाने पर फोकस नमस्कार आप देख रहे हैं दखावरदार सांसद भी स्टास को सफल बनाने में अपना योगदान देंगे तो चलिए जानते हैं क्या है बीजेपी की स्ट्राटीजी आगामी लोगसबा चनाव में 10% वोट बढ़ाने की कबायश शुरूग करने जा रही है जिसके लिए पार्टी ने गाउं चलो अभियान लॉंच किया है अभियान के तहत ग्रामी शेत्रों में आगामी लोगसबा चनाव में 10% वोट शेर बढ़ाने का लक्ष रखा है बीजेपी के इस प्लान का पूरा फोकस उन सीटर पर होगा जहां विदान सभा चनाव में पार्ची को हार का सामना करना पड़ा था बीजेपी के इस अभियार में बड़े नीता गाव में राद गुजारेंगे सीया मोहन समीत उनके मंत्री बीजेपी के सांसद विधायक और बड़े पदाधिकारी गाव में राद बिताएंगे और जुनता से समवात करेंगे ताकि उनकी समस्याओं को समझा जा सके और आगामे लोकसबचनाव में हार को जीत में बदला जा सके बताते कि लोकसबचनाव से पहले संग्टन को वारमप करने के लिए 9 फरवरी से BJP गाउं चलो अभियान चलाने वाली है गाउं चलो अभियान के तहट भाशपा नेता न केवाल गाउं में बलकी मंदिरों में भी रुकेंगे और लोगों से समवाद करेंगे इसके लावा खिलाडियों समासेवियों से भी विकास के सुझाव दिये जाएंगे जिसमें राम मंदिर से लेकर भाजपा सरकार के दूसरे सभी बड़े फैसले जन जन तक मौशाने के लिए प्लैन पर काम किया जाएगा मुक्यमंत्री से लेकर मंत्री सांसद और विधायक को उन गाउं और शहरी वाडों में एक रात और एक दिन बिताने को बेज़ा जाएगा जहां बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था ऐसे में सभीहान से दिगज जिनिताओं की साख भी अब दाव पर होगी पार्टी मद्रिप्रदेश के 53,000 से ज्यादा गाउं और करीब 45,000 शहरी वाड को कवर करेगी जिसमें 65,000 बूत भी शामिल है पता दे कि पार्टी को विधान समच चुनाव में जबरदस्त सफलता मिली है लेकिन कई ग्रामीड शेत्रों में पार्टी को हार का सामना करना प अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वास्तु कलाव वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं को लाची मारा आपके लाई